वार्ता एक्सो त्रीस स्वामी नारण हरे चैत्रसू छटने रोज सवारे वुरुषपूर मद्ये बापा स्री पुजा करीन सिक्षा पत्रीनों पाठ करता हाता ते वक्ते अरी भक्तो प्रतियम बोल्या जे आ सिक्षा पत्री महराजे लखी छे ते आचारिय संत ब्रह्मचारी पार्षद अरी भक्तो बाई भाई सर्वेने पाढ़वानी छे तेने महराजे पोतानु स्वरुप कहुँ छे मारादना आश्री थो ते सर्वेयमा लखी आग्ना प्रमाने रहे खरा साधू के खरा अरी भक्त पने ये ज़ कैवाई आग्ना परायन अंग हो तेने वचन निवासी कया छे माराद एवा भक्त उपर अती प्रसंथाई पण जो ये मायलू एके वचन लोपे तो राजी न था माटे अधिकार मोटा यादी मा लेवाई कोई वचन नो लोप न करो पछी बापा स्री ठाकुर्जीना दर्शन करी ओस्रीमा सभामा आवीने बेठा ने सवने जय स्वामनेन कहा पछी संतो प्रतियाम बोल्या जो तमें महाराजना संत छो ते महाराज विना बिजू काई इच्छो नहीं तमने स्रीजे महाराजे व्यवार मार्गमा अमंगलिक गण्या छे माटे तमारे एक महाराज वाला राखवा त्या आगी निरित बुलीन ग्रहस्त ने मार्गे चलाए तो मोटी खोटावे माटे कोई संत मुर्ति विशारी ने अमंगलिक थशो नहीं अमंगलिक तेशू तो द्रव्य खेत राधी राखवूते तेवू काई नहों इने एक स्रिजी माराज नी मुर्ति हो ये खोड़ा मांगलिक तमारे तो माराज नी मुर्ति विना बदूई मुकी दिधा जेऊ छे अमे आम बातो करिये चिये पण मुर्तिने भुलिय नहीं अने संतरी भकतावे छे, तेमने एक मुर्ती आपवानो जमारो ठराव छे, आ अमारो अहिंसा मयग न छे, तेमा कोईनू मन दुखाई नहीं, यो खटको राखिये छिये, केम जे आपनो अहिंसा दर्मा छे, साधुने बिजे गाम जवा टाने गाडा जोडा हुआ, तेमा आओ विचार कर वो खपे, अमारो ठराव येवो जे क्याईक जवू होई, ने कोई गाडू जोडे, पन बड़त घरडा दुबडा होई, तो अमें काईक बानू काडी न जईये नहीं, येवा अबोल जीवने दुख था, ते करता पगे चाली न जवू ये ठीक, ने आमा महराज राजी था, मुटा संतो प्रथम एम करता, ये विरते बिजा काम मा पन कोईनू मन न दुखा, येवो खटको राखिये चिये, अमें आ एगनमा सवने कयो, जे कोईनो बड़त मादो होई, अथवा गरडो के दुबडो होई, तेने गाडे जोड़ू नहीं, कोई येवा ने जोड़े ति थी तेने पराने चालवू पड़े, एटले निशासा नाखे, तेनू पाप अमने लागे, अमें कोईने दुख दईये एवा न थी, धर्म पड़ावा मा तो मन दुखा, ये तो कयावी ना चाले नहीं, के अम जे धर्म लोपनार ने आगल दुख बहू ते करता तेने ठपको आपी ने के परायास्चित करावी ने पण ठेकाने पाडिये, तो तेने सारू थाए, अमना एक गाम थी, एक जणानो कागल आवे वतो, जे मारे एगनम आवू उचे, ते तमो लखो तो आवू, पण तेने परायास्चित करियो न थी, एटले आमें त दर्शन आव्या, तेमा अपन एकने प्रायस्चित आपवानू हतू, तेती तेमने कहिऊ, जे तमारा गामना आरी बगतो ठराव करी ने, एक के बे तमारा माथी भूझ जाओ, अने संतो कहे, तेम स्री नर्नारान देवनी समक्ष करावी आओ, तेमा जाजा मनुष ने संबल जाजाने जनावू, ते पूँठ देखाडवा जेवू छे, माटे पांच मनुष जानता हो, ते जाने, ते रिते जेम बने तेम छाणू करावी चोखो करवो, पछी माथकना भगवान जी भाई आज जोडी न प्रार्तना करी जे, बापा अमारू ने अमारा कुटुम नू तो नू कल्यान करशू, पण जेने स्रीजी मारादनों आशरो नहीं हो, ते तो 84 माथड़ाशे, आशमें स्रीजी मारादे कल्यान बहुँ सोंगू करिए पण अभाग्या जीव ओलखे नहीं, इल्ले कल्यान थाय नहीं, जो ओलखे तो महारात ता महारातना मुक्त एक पाकरी ने वाद करीजे, सट्संग माँ जयने धीवबावे, तैने मुक्त सर्वे तेजो में भासे, आ मंदीर, मेडी, घर, उसरी सर्वे तेजो में छे, तेज उन्वामार छे, वच्चे महाराज भी राजे छे, ये मुर्ती माँ अनंत मुक्त किल्लोल करें छे, फरती सभा बैठी छे सर्वे तेजो मैचे महाराज कहे छे कि जिया पुर्षोतमनी मुर्ती तिया आक्षर धामनू मद्य इटले मुर्ती न फर्तू तेज तेमा चारे कोर मुक्तना मंडल बैठा छे महाराजना अनादी मुक्तना विश्वास हो है तेना आ वात मनाए ने आठे पहर रहे मुर्ती ना सुखनी खुमारी रहे ते वक्ते नाराण पुर्वाला खिमजी भाय चन्दन तथा आर लईना आव्या तेयारे बापा श्री बोल्या जे सोड नू संकारमा गयों तू सोडी हती ते संकारमा रही त्यां तो जान जती रही तेम तमे पुजानी सामगरी त्यां कथावार्ता जतिरे यहू थयू अत्यारे संतरी भक्तों नी सभामा ब्रह्म्यक्न थाई छे आज उओ गामो गामना अरी भक्ता आवया छे अने हजी संग आवया करे छे सभामा काई नी काई वातो थाई छे मुर्तिना सुखना अम्रुद गन वर्षे छे वारता 130 मी जेते थे